गुरु, यहाँ हम उन गुरुओं की बात नहीं कर रहे हैं जिनके नाम के आगे सिर्फ गुरु लिखा होता है। यहाँ हम उन गुरुओं की बात कर रहे हैं जिसने कई आम इंसान को उस मुकाम तक पहुंचाया है जिसे देश और दुनिया दोनों जानती है। नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा और आप देख रहे हैं द चौपाल। एक पुरानी कहावत है जिसमें ये बोला गया है कि हर सक्सेसफुल इंसान के पीछे एक औरत का हाथ होता है और इसमें कोई दोमत नहीं है क्योंकि ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन आज हम जिसकी बात बताने जा रहे हैं उस इंसान के पीछे उसके गुरु का हाथ था। वैसे ही गुरु कोई भी हो सकता है, चाहे वो आपके स्कूल का टीचर हो या फिर आपके पड़ोस वाले भैया या फिर आपके ऑफिस का कोई कलिक या फिर आपके माँ बाप। गुरु कोई भी हो सकता है, चाहे आम चाहे खास, गुरु तो गुरु होता है। जहां गुरुओं की बात हो ही रही है तो आपको बता दें गोपीचंद की। गोपीचंद साइना नेहवाल के गुरु थे। साइना नेहवाल को उन्होंने एक दौर में काफ़ी ऊंचाइयों तक पहुंचाया था और अब वो पीवी सिंधु के गुरु हो चुके हैं। तो आपको बताने की तो ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि भारतीय बैडमिंटन के क्षेत्र में पीवी सिंधु अभी नंबर वन पे चल रही है। चलिए बढ़ते हैं और बात करते हैं Ramakant Achrekar जी की, जिन्होंने sachin tendulkar के रूप में क्रिकेट को उसका कोहिनूर दिया। Ramakant Achrekar की लगन और sachin tendulkar की मेहनत ने क्रिकेट के भगवान sachin को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। Ramakant Achrekar के निधन में sachin tendulkar ने मीडिया कर्मियों से काफ़ी कुछ कहा। उन्होंने बताया कि जब वो क्रिकेट खेला करते थे तो रमाकांत सर जो थे उन्हें पेड़ के पीछे से देखा करते थे। उसके बाद में जब उसका उनका क्रिकेट खत्म हो जाता था फिर वो उन्हें बताते थे कि आखिर क्या-क्या खामियां हैं। रमाकांत हमेशा sachin को ये सिखाया करते थे कि किसी और के लिए तालियां ना बजाया करो, कुछ ऐसा करो कि लोग आपके लिए तालियां बजाएं। एक टाइम ऐसा था जब sachin अपना मैच छोड़कर बतौर दर्शक पहुंचे मैच देखने। फिर क्या था, इस पर गुस्सा कर उनके गुरु आचरेकर ने उन्हें थप्पड़ मार दिया। उसके बाद मानो sachin की जिंदगी ही बदल गई। उस थप्पड़ ने sachin tendulkar को रोजाना घंटों प्रैक्टिस करने के लिए प्रेरित किया। यहाँ हम बात कर रहे हैं उस गुरु की जिसने क्रिकेट को उसका भगवान दिला दिया। कैसा लगा वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ हमारे साथ बने रहे, हमारे पेज को लाइक करो, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।